दोस्तों, आज हम सीखेंगे WhatsApp में किसी भी चैट को, किसी भी ग्रुप को लॉक कैसे करते हैं। मैं आपको एक ऐसा तरीका बताऊंगा, चैट लॉक भी हो जाएगी और लॉकेट चैट का ऑप्शन हाइड भी हो जाएगा, यानी कि Whatsapp chat lock होकर हाइड हो जाएगी, किसी को पता नहीं चलेगा कि आपने WhatsApp में किसी चैट को लॉक किया है। इसके लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले अपने WhatsApp को अपडेट करना है, ओपन करना है। अभी यहाँ पर आप देखेंगे समीर की चैट दिखाई दे रही है, ओपन भी हो रही है और यहाँ पर सल्लू की चैट भी ओपन हो रही है और दिखाई दे रही है। दोनों ही चैट को मैं लॉक करूंगा और चैट हाइड भी हो जाएगी। इसके लिए आपको क्या करना है, पहले चैट को सिलेक्ट करना है। यहाँ पर चैट को मैंने सिलेक्ट कर लिया, दो चैट को आप ग्रुप भी सिलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद ऊपर में थ्री डॉट पर क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर लॉक चैट्स पर क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर कंटिन्यू पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपका स्क्रीन लॉक आ जाएगा, आपको इसे यहाँ पर कंफर्म कर देना है। इसके बाद दोस्तों आप देखेंगे यहाँ पर समीर और सल्लू की चैट यहाँ पर हाइड हो गई है और लॉक भी हो गई है। लेकिन आप ऊपर में देखेंगे यहाँ पर लॉकेट चैट्स का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, इसे भी आप हाइड कर सकते हैं। कैसे करेंगे, यहाँ पर आपको लॉकेट चैट्स पर क्लिक करना है, अपना फिंगरप्रिंट यहाँ पर लगाकर कंफर्म कर देना है। आपकी चैट यहाँ पर दिखाई दे रही है, यहाँ से आप चैट वगैरह देख सकते हैं, ठीक है, चैट कर सकते हैं, मैसेज वगैरह कर सकते हैं। लेकिन अगर आपको लॉकेट चैट हटाना है तो आपको यहाँ पर थ्री डॉट पर क्लिक करना है और यहाँ पर चैट लॉक सेटिंग्स पर क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर आपको सेटिंग मिलेगी हाइड लॉकेट चैट्स, ये सेटिंग को ऑन करना है। इसके बाद नीचे क्रिएट सीक्रेट कोड, इस पर क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर आपको अपना एक कोड सेट कर देना है। जो भी कोड आप सेट कर रहे हैं वो आपको कहीं पर लिख कर रख लेना है। अगर आप कोड भूल जाएंगे और आपने जिस चैट को लॉक किया है तो दोस्तों उसके अंदर की सभी चैट्स, फोटोज, वीडियोस क्लियर हो जाएंगे, डिलीट हो जाएंगे। तो इस बात का आपको ध्यान रखना है। कोड एंटर करने के बाद नेक्स्ट के बटन पर क्लिक करना है। फिर से आपको यहाँ पर कोड को एंटर करके डन कर देना है। अब यहाँ पर सेटिंग ऑन हो गई। अब यहाँ से हम बैक आते हैं तो आप देखेंगे यहाँ पर दो चैट पर मैंने लॉक लगाया है। अब यहाँ पर आप देखेंगे मैं स्वाइप डाउन भी कर रहा हूँ तो यहाँ पर लॉकेट चैट्स का जो फीचर है वो दिखाई नहीं दे रहा है। लॉकेट चैट्स का फीचर भी हाइड हो गया है, यानी कि दो चैट को हमने लॉक भी कर दिया है और हाइड भी कर दिया है। इस तरह से आप चैट को हाइड और लॉक कर सकते हैं। अब बात करते हैं जो चैट आपने लॉक की है, अगर आपको उसे देखना है या मैसेज वगैरह करना है, मैसेज रीड करना है तो कैसे करेंगे। इसके लिए आपको यहाँ पर सर्च बार पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको अपना कोड टाइप करना है, तो आपको यहाँ पर लॉकेट चैट्स का ऑप्शन मिल जाएगा। अगर यहाँ पर आप गलत कोड डालेंगे तो आपको यहाँ पर लॉकेट चैट्स का ऑप्शन नहीं मिलेगा और आपकी चैट बाहर भी नहीं आएगी, और बाहर आएगी तो सभी चैट्स डिलीट भी हो जाएगी। किस तरह से चैट बाहर आएगी वो भी अभी बताऊंगा मैं, ठीक है। तो यहाँ पर मैं कोड को एंटर करता हूं। इसके बाद यहाँ पर लॉकेट चैट्स पर क्लिक करना है। चैट यहाँ पर आ गई, मैसेज को रीड वगैरह कर सकते हैं, मैसेज वगैरह करना है अगर तो यहाँ से मैसेज वगैरह कर सकते हैं कुछ इस तरह से, ठीक है। अब बात करते हैं अगर आपको किसी चैट को अनलॉक करना है, यहाँ से बाहर निकालना है तो कैसे निकालेंगे। आपको यहाँ पर चैट को सिलेक्ट करना है, ऊपर थ्री डॉट पर क्लिक करना है और यहाँ पर अनलॉक चैट पर क्लिक करके यहाँ पर आपका जो लॉक है वो आ जाएगा, उसे यहाँ पर इंटर कर देना है। जैसे कि यहाँ पर इंटर कर देते हैं, जो कोड हमने यहाँ पर इंटर करा था, कंटिन्यू पर क्लिक करते हैं, चैट अनलॉक हो गई है, बाहर आ गई है। ठीक है, यहाँ पर अब सल्लू की चैट बची है, समीर की चैट बाहर आ गई है। ठीक है, अब बात करते हैं आप कोड भूल गए हैं, आप यहाँ पर मान लीजिए कोड भूल गए हैं तो किस तरह से आप चैट को बाहर निकालेंगे वो मैं आपको बता देता हूँ। आपको यहाँ पर ऊपर में थ्री डॉट पर क्लिक करना है, यहाँ पर आपको सेटिंग्स पर क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर प्राइवेसी पर क्लिक करके सबसे नीचे आना है, यहाँ पर चैट लॉक पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर आपको unlock and clear locked chats इस पर क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर अनलॉक एंड क्लियर पर क्लिक करना है, आपके मोबाइल का स्क्रीन लॉक आ जाएगा। आप यहाँ पर फिंगरप्रिंट से भी इसे ओके कर सकते हैं। अब चैट दोस्तों बाहर आ गई है, लेकिन चैट क्लियर हो गई है। बैक आते हैं तो यहाँ पर आप देखेंगे सल्लू की चैट बाहर तो आ गई है, लेकिन चैट क्लियर हो गई है, सभी मीडिया फाइल चैट्स डिलीट हो गई है। तो अगर आप कोड भूल जाएंगे तो इस तरह से चैट को बाहर ला सकते हैं, लेकिन सभी चैट डिलीट हो जाएगी। इस तरह से दोस्तों आप व्हाट्सएप में चैट को लॉक करके हाइड कर सकते हैं। अगर आपको video अच्छा लगा है तो चैनल को Subscribe करना, video को शेयर भी कर देना।